हलो फ्रेंट्स अजका वीडियो है कि हम विप्ट रुणिंग स्टिच कैसे कर सकते हैं ऐन इज ऑसो नोनेस कोर्डेनेटेट falling आइए फ्रेंट्स वीडियो अन्यों को स्टार्ट करते है एक स्टेश करने के लिए हमें सबसे पहले एक लाइनर सिच की करने है इस तरह से इसमें हमें stitches के बीच में gap बहुत जादा नहीं रखना इसके बाद हमें एक blanch needle में which is not too sharp at point हमें contrast thread ले लेना है इसके बाद हमें क्या करना है हमें first stitch के center से left hand side से first stitch के center पे left hand side पे हमें इस तरह से needle को लाना है और अब हर stitch के नीचे से हमें right to left needle को slide करना है यह देखिए इस तरह से right to left needle को slide करना है हमें सिरफ slide करना है और हमें इस वाले thread को जादा tightly नहीं खीचना है इसका effect अच्छा देने के लिए हमें इसे tight नहीं खीचना है थोड़ा loose रखना है यह देखे मैं इसे right to left slide कर रहे हूं यह देखे friends जब हमने last stitch से इसे slide कर लिया इसके बाद हम क्या करेंगे हम same last stitch के भी center point से left hand वाली side देख रहे हैं आप thread left hand side पर ही है हम यहीं से इसे नीचे ले जाएंगे needle को इस तरह से friends हमारा web running stitch हो चुका है friends देखिए इस पर यह web running stitch ही हुआ हुआ है मैं आपको अब यह web running stitch complete करके दिखाती हूं इसके लिए जो मैंने running stitch किया है इसमें बस मैं आपको यह वाला किये मैंने rounded कैसे किया है यहाँ पर round देने के लिए जब भी curve आएगा तो हमें stitch को थोड़ा सा छोटा करना होगा ताकि वो curve properly बन सके यह देखिए मैं आपको करके दिखा रही हूं यह पूरा stitch यहाँ पर प्रेश देखिए running stitch यहाँ पर complete हो गया है अब इसमें हम white running stitch करने के लिए contrast thread blunt needle मैंने ले लिए देखिए इसके बाद मैंने आपको बताया कि left hand side से हमें needle को लेना है तो देखिए मैंने stitch यहाँ से शिरू किया था यह right side होगा यह left side हो गई तो first stitch के middle से देखिए friends first stitch के middle से left hand side से मैंने needle को निकाला अब right to left हम slide करेंगे needle को देखिए अईने तो आई आई यह नह रह आई आई तुुुुुुुुुुु कि अब देखे प्रिंस इस तना से हमने इसे विप रॉनिंग स्टिच से कर लिया है